चलिए मेरे प्यारे स्टूडेंट, तो आज जो है हम लोग अपना एक नया चैप्टर पढ़ने वाले हैं। अपनी क्लास का नाम है Practical Geometry, है ना। और इस नाम से तो आप समझ ही चुके होंगे कि जिन ज्योमेट्री के शेप, साइज, लाइन या फिर कह सकते हैं क्लोज फिगर के बारे में हमने पढ़ा इससे पीछे वाले चैप्टर्स में, आज जो है इस वाले चैप्टर में हमें उन्हें प्रैक्टिकली क्या करना होगा, ड्रॉ करना होगा। यानी कि हम देख सकते हैं लिखा गया है कि shapes like draw a line segment of a given length. यानी हम ये जानते हैं कि मेरे पास एक लाइन सेगमेंट है जिसका मेजरमेंट 7 सेंटीमीटर है। मैं जानता था कि मैं इसे ड्रॉ कर सकता हूं, बट इस वाली क्लास में हम उसे ड्रॉ करके दिखाएंगे कि आखिर जो है उस लाइन सेगमेंट का जो मेजरमेंट 7 सेंटीमीटर था उसे कैसे ड्रॉ कर सकते हैं। उसके बाद हम लोगों ने एंगल एंड लाइंस में क्या पढ़ा था कि एक लाइन के ऊपर में अगर एक और लाइन क्या हो जाती है, एक लाइन के ऊपर में अगर एक और लाइन आए, वो वर्टिकली आए तो वो परपेंडिकुलर कहलाता था, क्योंकि कितने डिग्री का एंगल बनाता था, 90 डिग्री का। तो वहां पर हम जो है सिर्फ ये देखते थे कि अगर एक लाइन है, वहां क्या देखते थे कि अगर एक लाइन है उसके ऊपर अगर एक और लाइन आए तो वो क्या हो जाता है, वर्टिकली जो लाइन आती है वो उसके साथ परपेंडिकुलर बनाती है, जिसको मैंने बताया था कि इस तरह से लिखा जाता था। अगर इसका नाम ए बी हो गया, इसका नाम सी डी हो गया, तो हम कहते थे A B perpendicular to C D. तो वहां पर हम बस इसके मेजरमेंट की बात करते थे। लेकिन इस वाले चैप्टर में हम यहां सीखेंगे कि how to draw a perpendicular line on any line segment. यानी यहां पर हम ये देखेंगे कि कैसे इस परपेंडिकुलर को इस लाइन सेगमेंट पे ड्रॉ कर सकते हैं विथ प्रैक्टिकल, यानी कि करके देखेंगे हम लोग। उसके अलावा हम लोगों ने पिछले वाले चैप्टर में यह भी देखा था कि एक लाइन जो है दूसरे लाइन से अगर इक्वल डिस्टेंस पर हर टाइम रहे, इट मींस वो क्या हो जाता है, पैरेलल हो जाता है। यहां पर हम सीखेंगे how to draw a parallel lines with practical. यानी कि मेरे प्यारे विद्यार्थियों, इस चैप्टर में हमने जितना भी शेप अभी तक पढ़ते हुए आ रहे हैं या जितने भी शेप के बारे में हमें जो है इस क्लास में यानी Class VIIth में दे रखा है, उन सभी शेप्स को हम लोग यहाँ पे ड्रॉ करके देखेंगे प्रैक्टिकली, है ना। उसके अलावा आप बोलेगा सर हम लोगों ने तो एक चैप्टर वो भी देखा था ट्रायंगल का, जिसमें हमने देखा था ए एस ए था, एस एस था, आर एच एस था, क्राइटेरियाज देखे थे ना। तो वहां वाले जो क्राइटेरिया हमने देखा था जहां जानते थे कि एक ट्रायंगल दूसरे ट्रायंगल से कुछ रूल है, कुछ क्राइटेरिया है जिससे आपस में इक्वल होते थे। इस वाले चैप्टर में हम उन्हीं ट्रायंगल को बनाएंगे, यानी ऐसे ट्रायंगल को जिनके दो साइड और एक एंगल इक्वल होगा, या फिर ऐसे ट्रायंगल को जिनमें थ्री साइड दे रखे होंगे, या कोई एक ऐसा ट्रायंगल होगा जिसमें एक बेस दे रखा होगा, 90 डिग्री दे रखा होगा और हाइपोटेनस दे रखा होगा। तो इस तरीके के भी सभी के सभी ट्रायंगल जो है इस चैप्टर में बनाने वाले हैं। तो हमने देख लिया ना कि Practical Geometry में हमें क्या-क्या ड्रॉ करना है, क्या क्या यहाँ पर सीखना है, क्या क्या हमें बनाना है। अब जरूरी क्या आता है कि मैंने जान लिया है कि मुझे जो है यहाँ पे बनाना है, लेकिन अब उन बनाने के लिए कौन कौन से इंस्ट्रूमेंट का यूज किया जाएगा वो तो जानना होगा ना। जैसे कि अगर हम एक बात करें तो अगर कोई एक कारपेंटर होता है, अगर उसके पास लकड़ी है तो उसे पता है कि इस लकड़ी से मुझे फर्नीचर बनाना है, बट वो जानता है कि इस लकड़ी से अगर मुझे फर्नीचर बनाना होगा तो मुझे बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट की क्या पड़ती है, जरूरत पड़ती है, यूज आता है। तो यहाँ पर हम वो भी देखेंगे कि अगर मुझे किसी भी ज्योमेट्री के शेप को प्रैक्टिकली बनाना होगा तो कुछ तो इंस्ट्रूमेंट की जरूर यहाँ पर क्या होती है, यूज आती है। तो चलिए देखते हैं कि कौन-कौन से इंस्ट्रूमेंट हमें जो हेल्प करेंगे हमारे ज्योमेट्री के शेप्स को ड्रॉ करने में। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं सबसे सिंपल चीज आता है रूलर, जिसे हम लोग नॉर्मल भाषा में कहते हैं स्केल। आपका ज्योमेट्री बॉक्स खोलिएगा ना तो उसमें एक बड़ा सा आपको प्लास्टिक का दिखेगा, उसी का नाम होता है रूलर, जिसमें जीरो सेंटीमीटर से लेकर के ट्वेल्व सेंटीमीटर तक का क्या दे रखा होता है, मेजरमेंट दे रखा होता है। और आखिर हम उस रूलर का यूज करते कहाँ हैं, तो इससे पहले उस रूलर का यूज किया जाता था क्या चीज, लाइन को ड्रॉ करने के लिए, बट और उसको मेजर करने के लिए, है ना। यहाँ पर क्या करेंगे हम इस, इस स्केल का या इस रूलर का इस्तेमाल देखेंगे कि कैसे एक लाइन को ड्रॉ किया जाता है एंड कैसे उस लाइन को जो ड्रॉ किया हमने उसका मेजरमेंट करने के लिए जिस इंस्ट्रूमेंट का यूज करेंगे उसी का नाम होता है रूलर, नॉर्मल लैंग्वेज में बोले तो स्केल। बात समझ में आ गई ना, स्केल क्या होता है, ये तो आप लोग पहले से भी जानते थे कि अच्छा इसका नाम तो भाई स्केल होता है। उसके बाद दूसरा इंस्ट्रूमेंट क्या जरूरत पड़ेगा हमारे पास, तो वो आ जाता है कंपास। क्या आ जाता है, कंपास। अब कंपास का यूज क्या होता है, to mark off the end and measure them to draw arc and circle. यानी कंपास जो होता है एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट होता है जिसके एक साइड पर पॉइंटेड टिप होती है और एक साइड पर पेंसिल की टिप होती है। अब इसका यूज जो होता है हम सर्कल को ड्रॉ करने में क्या करते हैं, यूज लाते हैं। उसके अलावा इसकी हेल्प से हम लोग किसी भी सर्कल के छोटे से आर्क को ड्रॉ कर सकते हैं। छोटा आर्क कहने का मतलब कि सर्कल का एक छोटा सा पार्ट आर्क कहलाता है। समझ सकते हैं ना, यहाँ पर लिखा हुआ आर्क एंड सर्कल। मेरे प्यारे विद्यार्थियों, अगर मुझे एक एक्यूरेट सर्कल ड्रॉ करना हो, कितने रेडियस का, फाइव सेंटीमीटर रेडियस का, तो उसके लिए मुझे जिस इंस्ट्रूमेंट की यूज आएगी ना उसका नाम होता है कंपास। या फिर मुझे कोई एक आर्क ड्रॉ करना हो इस तरीके का, तो भी मुझे जिस इंस्ट्रूमेंट का यूज करना पड़ेगा ना उसका नाम होता है कंपास। तो ये आर्क होता क्या है, कह सकते हैं कि किस सर्कल का एक छोटा सा part will be known as arc, यानी एक सर्कल के छोटे से पार्ट को आर्क कहते हैं। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, जब भी हमारे पास सर्कल या आर्क ड्रॉ करने के लिए आएगा तो उस जगह पर हम यूज करेंगे कंपास को। कंपास क्या होता है, जिसमें एक पॉइंटेड टिप होती है और एक जो होता है पेंसिल वाली साइड होती है, है ना। पॉइंटेड टिप को क्या करना होता है, एक जगह फिक्स कर देना होता है और पेंसिल वाली साइड को हम रोटेट कर करके क्या करते हैं, ड्रॉ करते हैं। ठीक है, बात समझ में आ गया। स्केल क्या होता है, कंपास क्या होता है, यूजेस क्या होता है, समझ लिया ना। चलिए हम अगले अपने इंस्ट्रूमेंट की ओर चलते हैं।
देखिए मेरे प्यारे विद्यार्थियों, अगला इंस्ट्रूमेंट का नाम देख रहे हैं डिवाइडर। आप लोगों के ज्योमेट्री बॉक्स में यह भी पड़ा होगा, लेकिन आप लोग हमेशा सोचते होंगे ज्योमेट्री बॉक्स में कि स्केल का तो यूज जानते हैं हम लोग, कंपास का भी यूज जानते हैं कि भाई उससे जो होता है हम लोग सर्कल बनाते हैं, लेकिन आपके दिमाग में हमेशा आता होगा कि अरे ये डिवाइडर का यूज किस लिए होता है, है ना। डिवाइडर का यूज किस लिए होता है, ये दो पॉइंटेड होते हैं, इसका यूज क्यों किया जाता है? तो इसका यूज मेरे प्यारे स्टूडेंट वहां पे किया जाता है ना जहां पर आपके पास स्केल ना हो। जैसे कि मेरे प्यारे विद्यार्थियों, इसकी हेल्प से हम किसी भी लाइन सेगमेंट के मेजरमेंट को यहां पर बता नहीं सकते कि वो कितना सेंटीमीटर का है, लेकिन अगर मुझे दो लेंथ के बीच में कंपेयर करना हो ना, तो उसके लिए जो है मुझे क्या जरूरत पड़ता है, डिवाइडर का जरूरत पड़ता है। जैसे मेरे प्यारे स्टूडेंट, मैंने क्या कर दिया, मैंने एक लाइन सेगमेंट ड्रॉ किया ए एंड बी, एंड मैंने क्या किया, एक और लाइन सेगमेंट ड्रॉ किया, इसका नाम दे दिया सी एंड डी। दो लाइन सेगमेंट ड्रॉ किए। अब मेरे को यह डिसाइड करना है कि कौन छोटा है कौन बड़ा है, कंपेयर करना है। तो उसके लिए मैं क्या करता, अगर मेरे पास स्केल होता तो मैं स्केल लेता, उससे मेजर करता, पता चला अरे ये तो सिक्स सेंटीमीटर का है, स्केल लेके मेजर करता ही पता चलता फाइव सेंटीमीटर का। तो मैं कह सकता था ना मेरे प्यारे स्टूडेंट कि A B is greater than C D, ये मैं कह सकता था, लेकिन मेरे पास स्केल नहीं है। तो उस केस में हमें जिस इंस्ट्रूमेंट का यूज आएगा ना, उसी का नाम होता है डिवाइडर। इस डिवाइडर के दो पॉइंटेड टिप होते हैं, उन दो पॉइंटेड टिप को एक पॉइंट को ए पे रखेंगे, एक पॉइंट को बी पे रखेंगे, ठीक है। ये कुछ स्पेस में खुलेगा और उसी फिर पॉइंट को ला करके हम सी पे रखेंगे और डी पे देखेंगे। तो जैसे ही हमने पॉइंट टिप ए और बी पे रखा इस डिवाइडर का, और इसको उठा के जैसे हम सी पे रखेंगे तो क्या देखेंगे कि एक पॉइंट तो सी पे था, लेकिन दूसरा पॉइंट जो था, सेकंड पॉइंट जो था, वो डी से थोड़ा आगे बन रहा था। इट मींस इससे हमें यह पता चल गया कि यस, ए बी जो है वो ग्रेटर है किसके कंपेयर में, सी डी के। तो क्या पता चला मेरे प्यारे विद्यार्थियों, डिवाइडर का यूज लेंथ को कंपेयर करने में किया जाता है। और आज के बाद आप इस बात को समझ चुके हैं कि what is the use of divider, क्योंकि हमारा दिमाग जो होता है ना बड़ा क्यूरियस होता है। ज्योमेट्री बॉक्स खोला, बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट देखे, अब जानना होता कि आखिर इन इंस्ट्रूमेंट का यूज कहां पे करेंगे, और सब आपको इस इंस्ट्रूमेंट के यूज के बारे में नहीं बताएगा। और यहां पर जो है आप समझ चुके हैं कि यस, डिवाइडर का यूज जो होता है लेंथ को कंपेयर करने में किया जाता है। इसी टाइप से हमारे पास एक और इंस्ट्रूमेंट आने वाला है जिसका यूज भी आपको नहीं पता होगा। चलिए देखते हैं। यस, ये आ गया, नाम है इसका सेट स्क्वायर। आज तक कोई ये नहीं समझ पाएगा कि आखिर ये सेट स्क्वायर का यूज कहां किया जाता है, क्योंकि आपके जितने भी चैप्टर्स हैं ना, चाहे एंगल्स एंड लाइंस हो गया है ना, ट्रायंगल का हो गया, पेरीमीटर एरियाज के हो गए, तो उन सभी चैप्टर्स में हम ये कहीं नहीं देखेंगे कि सेट स्क्वायर की बात की गई है। उसके अलावा मेरे प्यारे विद्यार्थियों, अगर आप एट में जाएंगे ना, नाइन में भी जाएंगे, टेन में भी जाएंगे, तो भी आपको सेट स्क्वायर का यूज समझ में नहीं आएगा कि कहां पे किया जाता है। ये उनके लिए होता है जो लोग इंजीनियरिंग की क्या करते हैं, पढ़ाई करते हैं। वहां पर क्या होता है, सेट स्क्वायर का यूज किया होता है। देखिए यहां लिखा है to draw parallel and perpendicular line, ठीक है ना, पैरेलल एंड परपेंडिकुलर लाइन। अब मेरे पास मेरे प्यारे विद्यार्थियों, यहां पर मैंने क्या कर दिया, एक लाइन ड्रॉ कर दिया ए बी।
अब मुझे इसके ऊपर में परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करना है। तो ये सेट स्क्वायर जो होता है ना, दो टाइप के होते हैं। फर्स्ट टाइप का तो ऐसे नजर आ रहा है, सेकंड टाइप का भी इस तरह से होता है। यानी ज्योमेट्री बॉक्स में हमें इस शेप के दो हमें क्या देखने को मिलते हैं, इंस्ट्रूमेंट देखने को मिलते हैं। तो उसमें से एक इंस्ट्रूमेंट को बेस बना लेते हैं और एक इंस्ट्रूमेंट को क्या कर देते हैं, इस तरीके से रख देते हैं। और रखने के बाद एक लाइन ड्रॉ करते हैं, तो इससे पता चलता है यस, हमने जो था इस सेट स्क्वायर की यूज से क्या ड्रॉ कर लिया, परपेंडिकुलर लाइन। लेकिन मेरे प्यारे विद्यार्थी, हम इस Practical Geometry में ना ये भी देखेंगे कि how to draw a perpendicular line, लेकिन वहां पर हम इस सेट स्क्वायर का यूज नहीं करने वाले, ठीक है ना। वहां पर क्या यूज करेंगे हम लोग, स्केल यूज करेंगे और अपना कंपास यूज करेंगे। इसका यूज बहुत कम होता है, लेकिन ये जानना तो था ना हमें कि आखिर इस सेट स्क्वायर का यूज क्या होता है। तो याद रखिएगा, जब भी किसी लाइन पे परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करना हो या किसी लाइन का अगर मुझे क्या ड्रॉ करना हो, पैरेलल ड्रॉ करना हो, तो उसके लिए जो है मैं ये सेट स्क्वायर का यूज क्या करता हूं, वहां पर इस सेट स्क्वायर के इंस्ट्रूमेंट का यूज आपको दिखेगा, है ना। तो ये हो गया मेरा यूज ऑफ सेट स्क्वायर। चलिए आगे देखते हैं। ये जो है हमारे लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है ना मेरे प्यारे विद्यार्थियों, क्योंकि हमने एंगल में एंड लाइंस में पढ़ा था ना कि जब दो लाइन एक फिक्स पॉइंट पे कनेक्टेड होता है, उसके बीच में बनने वाला स्पेस एंगल कहलाता है। और वहां हमने देखा था कॉम्प्लीमेंट्री, सप्लीमेंट्री, बहुत सारी चीज़ देखी थी। तो उसमें हमने देखा होगा 60 डिग्री, 180 डिग्री, 120 डिग्री। तो इन डिग्रियों को, इन डिग्रियों को किस तरीके से ड्रॉ किया जाए, है ना, इन डिग्री को हम अगर चाहे तो शीट पे कैसे ड्रॉ कर सकते हैं, कैसे जो है एक एंगल को हम 60 डिग्री बना सकते हैं, 120 डिग्री बना सकते हैं। तो उसके लिए जिस इंस्ट्रूमेंट का यूज होता है ना, उसी इंस्ट्रूमेंट का नाम होता है प्रोटेक्टर। और इसको नॉर्मल लैंग्वेज में बोला जाता है क्या चीज, चांद, क्योंकि देख सकते हैं आप ये क्या होता है, मून की तरह होता है, ठीक है ना, हाफ मून की तरह होता है। तो इसका नाम होता है प्रोटेक्टर। प्रोटेक्टर के यूज से यहां से स्टार्ट करा जाए तो जीरो से लेकर के यहां तक आते हैं तो 180 डिग्री तक होता है। एंड इसकी हेल्प से हम लोग कितने भी डिग्री के एंगल को अपने शीट पे ड्रॉ कर सकते हैं विथ एक्यूरेट, ठीक है ना। तो ये समझ में आ गया बात कि what is the use of protractor. तो प्रोटेक्टर का यूज क्या होता है, एंगल्स को ड्रॉ करने के लिए प्रोटेक्टर का यूज किया जाता है और इसके यूज से हम एंगल को एक्यूरेट अपने शीट पर ड्रॉ कर सकते हैं, एकदम फिक्स जितना एंगल हमसे बोला गया था, ठीक है ना। तो ये हो गया। तो अब दिमाग में आपके क्वेश्चन आ रहा होगा कि सर हमारा जो Practical Geometry है तो क्या उनमें इन सभी इंस्ट्रूमेंट का यूज होगा, क्या सारे इंस्ट्रूमेंट का यूज देखने को मिलेगा? नहीं मेरे प्यारे विद्यार्थियों, हमारे इस वाले Practical Geometry यानी Class VIIth का जो ये चैप्टर है ना, इसमें हमें सिर्फ तीन इंस्ट्रूमेंट का यूज देखने को मिलेगा। पहला हमने रूलर देखा था, स्केल देखा था, जिसका यूज हम लोग लाइन एंड उसके मेजरमेंट के लिए करेंगे।
सेकेंड हमने देखा था कंपास, जिसका यूज सर्कल एंड आर्क बनाने के लिए करेंगे। एंड थर्ड हम देख रहे हैं प्रोटेक्टर, इसका यूज सिर्फ एंगल ड्रॉ करने के लिए करेंगे। यानी मेरे प्यारे विद्यार्थियों, पूरा का पूरा Practical Geometry जो है लाइंस पे डिपेंड है, एंगल पे डिपेंड है एंड आर्क पे डिपेंड है। अगर ये तीन चीज आप ड्रॉ करना अच्छे से सीख जाएंगे इस Practical Geometry में, तो फिर आपको आगे इन फ्यूचर में Class VIIth में, नाइन्थ में, टेंथ में, इन तीनों क्लासेस में आपको जो है Practical Geometry देखने को मिलेगा और वहां पे फिर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, है ना। तो चलिए फिर इतनी सारी बातें कर लेना, अब आते हैं अपने मेन वर्क पे, यानी कि सीखते हैं कि how to draw a parallel line. अगर मुझे एक लाइन दे रखा है तो उस लाइन का पैरेलल लाइन मैं कैसे ड्रॉ करूंगा, चलिए उसके बारे में अब बात करते हैं। और इसको बड़े ध्यान से देखना है। फर्स्टली तो मैं आपको बोर्ड पर बताऊंगा रफ में कि कैसे एक लाइन का पैरेलल लाइन ड्रॉ किया जाता है। देन उसके बाद आप देखिएगा उसके एक एक स्टेप को लिखा हुआ। एंड थर्ड स्टेप में क्या करेंगे हम लोग, तीसरे टाइम पर हम लोग उसको प्रैक्टिकली करके आपको बताऊंगा, ठीक है। यानी क्या पता चला एक क्वेश्चन के तीन टाइप आपको यहां देखने को मिलेंगे, तीन तरीके से। पहला रफ जो मैं बताऊंगा, सेकंड आपको बोर्ड पर एक एक स्टेप लिखा हुआ रहेगा एंड उस फिगर का एक एक्यूरेसी ड्रॉ करके आपको दिखेगा। एंड थर्ड हम ये देखेंगे प्रैक्टिकली कि कैसे उसे जो है शीट पे ड्रॉ कर सकते हैं। तो थ्री स्टेप में आपका जो है एक क्वेश्चन क्या होगा, कंप्लीट होगा। इससे क्या होगा कि मान लीजिए आप रफ में नहीं समझ पाए, कोई बात नहीं, आप सेकंड जो बना हुआ ड्रॉ किया हुआ पहले से होगा उसे नहीं समझ पाए, कोई बात नहीं, तो आप प्रैक्टिकल जब मैं करूंगा तो उसे फिर देख के तो आप अच्छे से समझ ही सकते हैं।